हेलो गाइस, आज की जो हमारी वीडियो रहेगी CTET का जो पेपर टू होता है उसकी जो साइंस सेक्शन आता है उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। इसके अलावा C TET, U P TET, H P TET, S TET जितने भी टेट हैं उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी। मैक्सिमम लोग साइंस स्टूडेंट्स हैं तो वो इन क्वेश्चंस को जानते होंगे, बट आप जो है प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग अगर आपको कुछ नहीं पता है तो आप उनको नोट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एसिड, जो हमारे अम्ल होते हैं वो कैसे होते हैं? वो खट्टे होते हैं, सोर इन टेस्ट होते हैं, ठीक है। इसके अलावा एसिड जो है लिटमस पेपर पे, जो लिटमस होता है उस पर नीले से किस में हो जाते हैं? लाल में परिवर्तित हो जाते हैं। नेक्स्ट है एसिड जो है वो H plus ions देते हैं। जब भी हम उनको पानी में घोलेंगे तो हमें क्या मिलेगा? H plus ions मिलेंगे। जो हमारा एसिड है वो कहाँ, कौन सी भाषा से लिया है? वो हमने लैटिन भाषा से लिया है, एसीरे, जिसका मतलब होता है सोर यानी खट्टा। नेक्स्ट, अब आपको पता है एसिड के कुछ एग्जाम्पल हो गए हमारे पास। सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, H two S O four, H, H two S O four हो गया, इसके अलावा एच सी एल हो गया, ठीक है। जो हमारा नेक्स्ट है बेस। बेस स्वाद में कैसे होते हैं? जो क्षार होते हैं वो स्वाद में कैसे होते हैं? कड़वे होते हैं, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी होगी क्षार की। दूसरी, जब इनको हम पानी में घोलते हैं तो ये हमें कौन से आयंस देते हैं? तो ये देते हैं हमें ओ एच नेगेटिव आयंस। तीसरा, इसके एग्जाम्पल हैं बेकिंग सोडा हो गया, इसके अलावा सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी एन ए ओ एच हो गया। अब आपको पता है घर वालों से आपको गालियाँ पड़ती हैं, ठीक है, तो बोलते हैं बहुत कड़वी गालियाँ देते हैं, तो आपने ये नहीं सोचना है कि वो जो है क्षार यानी हमारा बेस है। नेक्स्ट, अब कुछ इंपॉर्टेंट अम्ल यानी एसिड जिनका बारे में आपको पता होना चाहिए वो किस चीज़ में पाया जाता है। सबसे पहले हो गया एसिटिक एसिड, तो ये सिरके यानी विनेगर में मिलता है। दूसरा फॉर्मिक एसिड, जिसको हम मिथेनोइक एसिड के नाम से भी जानते हैं, वो एंट स्टिंग यानी जब चींटी डंक मारती है तो उसमें होता है। नेक्स्ट सिट्रिक एसिड हो गया। सिट्रिक एसिड ये जो है खट्टे जो फल होते हैं, जैसे हमारा संतरा हो गया, नींबू हो गया, इसमें मिलता है। जो लैक्टिक एसिड है वो कर्ड यानी दही में मिलता है। ऑक्सैलिक अम्ल जो है वो हमारा पालक और टमाटर हो गए, इनमें मिलता है। मैलिक अम्ल जो है सेब में मिलता है। एस्कॉर्बिक एसिड जिसको हम विटामिन सी के नाम से भी जानते हैं, वो हमारा आंवला और खट्टे फलों में मिलता है। टैट्रिक एसिड हमारा इमली हो गया, इसके अलावा ग्रेप्स यानी अंगूर हो गया और कच्चा आम हो गया, इसमें मिलता है। और ये जो हमारा एंट एसिड है, इस एंट स्टिंग जो होता है, सॉरी, इसको हम ये किसमें, ये हमारा मिथनोइक एसिड, ठीक है, मिथनोइक एसिड जो है एंट स्टिंग यानी जो चींटी वगैरह डंक करती है उसमें पाया जाता है, और नेटल स्टिंग में। नेक्स्ट, अब यहाँ पे आपको एनसीईआरटी में मेंशन है जो एंट स्टिंग है, ठीक है, इसको ठीक करने के लिए कौन सा प्लांट बताया है, तो डॉग प्लांट है एक, उसको जो है अगर हम रगड़ें जब हमें एंड स्टिंग यानी डंक वगैरह करा है चींटी ने, उस पर रगड़ें तो वो ठीक हो जाता है, वो जलन नहीं रहती है। नेक्स्ट, कुछ इंपॉर्टेंट बेसिस जो आपके एनसीईआरटी में हैं जो आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले calcium hydroxide C A O H twice, ठीक है, ये कहाँ मिलता है? लाइम वाटर यानी चूने के पानी में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे CTET में कि जो विंडो क्लीनर होता है, ठीक है, इसमें जो है कौन सा हम जो बेस है यूज़ करते हैं, तो वो है ammonium hydroxide N H four O H. तीसरा जो हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड है या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है वो किसमें मिलता है? वो हमें साबुन में मिलता है। इसके अलावा magnesium hydroxide M G O H twice, ठीक है, जिसको हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट इंडिकेटर यानी सूचक। सूचक क्या होते हैं? आपने पढ़ा कि कुछ पदार्थ अम्लीय होते हैं, कुछ क्षारीय होते हैं, पर हमें उनका पता कैसे चलता है? तो उनका पता जो है हम किस चीज़ से लगाते हैं? सूचकों से लगाते हैं। सूचक की वजह से हमें पता चलता है कोई पदार्थ जो है वो क्या है, क्षारीय है या अम्लीय है, ठीक है। अब सूचक हमारे पास तीन प्रकार के होते हैं, एक हो गया नेचुरल यानी प्राकृतिक, दूसरा सिंथेटिक यानी मानव निर्मित, तीसरा होता है ऑलफैक्ट्री, ठीक है। जो ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर्स होते हैं हमारे सूचक, उनका जो है खुशबू जो है वो बदल जाती है। ऑलफैक्ट्री में हमारे कौन आ गए? वैनीला आ गया, प्याज आ गया, इसके अलावा लौंग यानी क्लोव आ गया, ठीक है। जो प्राकृतिक जो हमारे इंडिकेटर यानी सूचक हैं वो कौन-कौन से हैं? हल्दी होगी, लिटमस हो गया, इसके अलावा चाइना रोज़ जो गुड़हल होता है उस वो, और सिंथेटिक यानी मानव निर्मित कौन है? फिनोफ्थेलिन, इसके अलावा मिथाइल ऑरेंज हो गया। यहाँ से भी CTET में क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा इंडिकेटर जो है, कौन सा सूचक है वो प्राकृतिक है, मानव निर्मित है या फिर ऑलफैक्ट्री है, तो आपको ये पता होने चाहिए। नेक्स्ट, ये जो हमारा प्राकृतिक है लिटमस, ठीक है, अब आप, आपने पढ़ा है कि जो हमारे अम्ल होते हैं वो नीले लिटमस से लाल में परिवर्तित हो जाते हैं, तो ये लिटमस होता क्या है? तो आपने देखा होगा एक हम जब टेस्ट करते हैं स्कूल में भी करते थे तो एक पेपर होता था पतला सा, ठीक है, वो उसको बोलते हैं हम लिटमस। ये हमें मिलता कहाँ से? तो ये लाइकन पौधा होता है, वहाँ से ये लिया गया है, ठीक है। जो हमारा लिटमस पेपर होता है इसका कलर कैसा होता है? तो इसका कलर होता है पर्पल। जो न्यूट्रल होता है, नेचुरल हमें मिलता है न्यूट्रल यानी उदासीन लिटमस पेपर, उसका जो रंग होता है वो कैसा होता है? बैंगनी होता है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, अब कुछ इंपॉर्टेंट हमारे जो हमने अभी पढ़े कुछ इंपॉर्टेंट सूचक जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि जब उन पे जो उनमें एसिड डाला जाता है यानी अम्ल डाला जाता है तो उनका रंग जो है कैसे परिवर्तित हो जाता है और जब कोई क्षार डाला जाता है तो उनका कलर कैसा हो जाता है यानी रंग कैसा हो जाता है। तो सबसे पहले लिटमस, ठीक है, लिटमस हमने पढ़ लिया और लिटमस का आपको पता है जब भी जो एसिड यानी अम्ल डाला जाता है तो ये नीले लिटमस से लाल लिटमस में परिवर्तित हो जाता है जब एसिड डाला जाता है यानी अम्ल डाला जाता है। जब बेस डाला जाता है तो ये लाल से नीले में परिवर्तित हो जाता है। इसके अलावा हल्दी, हल्दी जो है वो हमारी कैसी होती है, जब इस पर कोई अम्ल यानी एसिड डाला जाए तो कोई कलर चेंज नहीं होता, बट जब इसमें क्षार डाला जाता है तो ये लाल रंग में परिवर्तित हो जाती है। जो हमारा चाइना रोज़ हो गया, गुड़हल, ठीक है, ये जो है इसको जब एसिड में डाला जाए तो इसका रंग जो है अम्ल में डाला जाता है तो ये गहरे गुलाबी रंग का हो जाता है, और जब इसको जो है बेस यानी क्षार में डाला जाए तो ये हरे रंग में परिवर्तित हो जाता है। नेक्स्ट जो हमारी कैबेज होती है, गोभी, बंद गोभी, ठीक है, ये जो है ये हमारी जब एसिड में डाली जाए तो ये लाल हो जाती है और जब इसको क्षार यानी बेस में डाला जाए तो ये हरी हो जाती है। नेक्स्ट फिनोफ्थेलिन, ये हमारा सिंथेटिक यानी मानव निर्मित है। अगर एसिड में डाला जाए तो ये रंगहीन होता है और जैसे ही इसको क्षार में डाला जाता है तो ये गुलाबी हो जाता है। लास्ट हमारा मिथाइल ऑरेंज, जब इसको हम अम्ल में डालते हैं तो लाल हो जाता है और जैसे ही हम इसको किसी क्षार में यानी बेस में डालते हैं तो ये येलो हो जाता है, पीला हो जाता है। नेक्स्ट अब हम कुछ क्वेश्चन करेंगे, कुछ पी वाई क्यू हैं और कुछ हमने बनाया है जो आपके पेपर में आ सकते हैं, ठीक है। पहला ये देखिए आप, ये आपको याद रखना है, ये जो लड़का है इसका नाम है जानेमन और ये जो लड़की है इसका नाम है जान, ठीक है। ये दोनों साइंस स्टूडेंट हैं, ठीक है, साइंस स्टूडेंट हैं। अब क्या हुआ देखिए, जान जो है ये, ठीक है, जान जो लड़की है वो क्या कर रही है, कुकिंग फूड, उसने क्या किया, खाना बना रही थी, ठीक है, और थोड़ी सी हल्दी जो है उसकी शर्ट पे लग गई, ठीक है, और उसने क्या किया, उसने जैसे ही क्या किया, शर्ट धोई, ठीक है, उस पे जहाँ पे दाग लगा था वहाँ पे क्या किया, साबुन लगाया, तो दाग जो है उसका रंग जो है कैसा हो गया, लाल रंग हो गया। ऐसा इसलिए हुआ, क्यों, क्यों हुआ, क्योंकि जो हमारा साबुन है वो अम्लीय है, साबुन हमारा क्षार है, साबुन हमारा उदासीन है यानी न्यूट्रल है, ये साबुन हमारा इंडिकेटर है।
तो अभी आपने अगर पीछे ध्यान से पढ़ा होगा तो आपने देखा कि जैसे ही हल्दी पे जो है क्षार लगता है तो उसका रंग क्या हो जाता है, लाल हो जाता है। तो क्या हुआ, तो हमारा जो क्षार है, सोप क्षार है, इस वजह से क्या हुआ, जो हल्दी लगी थी उसका रंग कैसा हो गया, लाल रंग हो गया। नेक्स्ट यहाँ से आपको पता चल गया, ये आपने भूलने नहीं है, जान और जाने मन, ये आगे भी आएंगे, ठीक है। ये हमारा होता है चाइना रोज़, ठीक है, ये होता है चाइना रोज़, ये आपने ध्यान से देख लिया। अब देखिए अब क्या हुआ, यहाँ पे आपने स्टोरी याद रखनी है। जान, ये जो हमारी जान है, ठीक है, इसने क्या किया, इसने जाने मन को खाना बनाया उसके लिए और उसको खाना दिया। अब बदले में ये जो जाने मन है ये क्या देगा, ये इसको देता है फूल। कौन सा फूल देता है, तो ये देता है इसको चाइना रोज़, ठीक है। अब ये लड़की जो है जान, ये सोचती है कि इतना मैंने इतनी मुश्किल से खाना बनाया और इसने क्या किया, मेरे को एक फूल पकड़ा दिया। तो ऐसे करती हूँ, मैं साइंस स्टूडेंट हूँ तो मैं कुछ इस फूल के साथ एक्सपेरिमेंट कर लेती हूँ। तो जान ने क्या किया, दो तीन परख नलियाँ ली, ठीक है, ए बी और सी, ठीक है। उसने क्या किया, उसमें कुछ डाला हुआ है वो आपको नहीं है पता, ठीक है, कोई सोल्यूशन डाला हुआ है आपको नहीं है पता। उसने क्या किया, चाइना रोज़ है, चाइना रोज़ का क्या बनाया उसने, एक पेस्ट बना लिया, इस फूल का एक पेस्ट बना लिया, ठीक है। और तीनों जो अलग-अलग परख नलियां हैं इनमें डाल दिया, ए बी और सी में, ठीक है। अब ये तीनों परख नलियों में आपको पता है अलग-अलग सॉल्यूशन पता पड़ा था, इनको नहीं था पता इसमें क्या है। इन्होंने क्या किया, तो ये जान, जो जान है उसने चाइना रोज़ का पेस्ट तीनों में डाल दिया। अब हुआ क्या, जब उसने पहली में डाला तो पहली का रंग जो है वो कैसा हो गया, कैसा हो गया, ग्रीन हो गया, हरा हो गया, ठीक है। पहली का रंग जो है हरा हो गया। जो दूसरी परख नली यानी टेस्ट ट्यूब है इसका रंग कैसा हो गया, ये कलरलेस, रंगहीन हो गया। और तीसरा जो है वो किस में चेंज हो गया, वो डार्क पिंक रंग में चेंज हो गया। अब आपने बताना है कि ये जो अलग-अलग रंग बदले तो आपने बताना है ए में कौन सा सॉल्यूशन था, बी में कौन सा था और सी में कौन सा था। अब आपने पीछे अगर पढ़ा हो, आपको याद है हमने किया कि चाइना रोज़ जो है वो क्या करता है, जब उसको अमल में डाला जाता है तो वो कौन सा रंग देता है और जब क्षार में डाला जाता है तो कौन सा रंग देता है। तो आपने देखा कि जब हम जो चाइना रोज़ है उसको किस में डालते हैं, अमल में डालते हैं, तो उसका रंग कैसा हो जाता है, गहरा गुलाबी हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए सी का रंग जो है गहरा गुलाबी हुआ, यानी सी वाला जो है हमारा क्या होगा, अम्लीय होगा। तो ऑप्शन सी भी हो सकता है और ऑप्शन बी और सी दोनों हो सकते हैं। अब देखिए जो हमारा ए है, ए का रंग कैसा हुआ, ग्रीन हुआ, ग्रीन यानी हरा। वो कब होता है, जब जो हमारा चाइना रोज़ है इसको किस में डाला जाता है, बेस यानी क्षार में डाला जाता है। तो हमारा ए का रंग कैसा हुआ, हरा हुआ यानी बेसिक। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा बी है वो सही रहेगा। ए हमारा बेसिक यानी क्षारीय होगा, बी हमारा साल्ट यानी रंगहीन लवणीय जो है ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा अम्लीय होगा यानी एसिडिक होगा। नेक्स्ट हमारा न्यूट्रलाइजेशन क्या होती है, उदासीकरण क्या होता है। अब उदासीकरण आपको पता है कि क्या होता है, जब भी कोई अम्ल और क्षार दोनों जो है इकट्ठे होते हैं तो हमें क्या देते हैं, नमक देते हैं यानी लवण देते हैं, पानी देते हैं और हीट देते हैं, ठीक है, ऊष्मा निकलती है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ये डायरेक्ट पेपर में पूछी जाती है। यहाँ पे जो है आपसे क्वेश्चन पूछा गया है दो से तीन बार कि न्यूट्रलाइजेशन जो हमारी रिएक्शन है यानी उदासीनीकरण, इसमें क्या-क्या बनता है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया इसमें नमक, पानी और ऊष्मा जो है वो होती है, ठीक है। अब यहाँ से ये भी पूछा गया है ये ऊष्मा जो है वो कैसी होती है, ऊष्मा निकलती है तो पूछा जाती है ये जो प्रक्रिया है ये कैसी है, तो ये होती है हमारी एक्सोथर्मिक। एक्सोथर्मिक यानी ऊष्माक्षेपी, ऊष्माक्षेपी, ठीक है, ऊष्माक्षेपी होती है। यानी इसमें क्या होता है, जैसे ही इसमें जो है बहुत सारी जो ऊष्मा है वो निकलती है, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे ये भी पूछा गया है जो हमारी उदासीनीकरण है वो कैसी है, वो एक डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है यानी दोहरी विस्थापन प्रतिक्रिया है, ठीक है। अब आपको कुछ एग्जाम्पल जो पता होने चाहिए उदासीनीकरण के। जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है वो हमारा कैसे यूज होता है, एज एन एंटीएसिड, यानी जब हमें क्या हो जाती है, एसिडिटी हो जाती है, तो हम किस चीज़ का, किस चीज़ को यूज़ करते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का। यहाँ पे पूछा गया था आपसे CTET में ये जो रिएक्शन है वो कैसी रिएक्शन है, तो आपको ऑप्शन थे सिंगल डिस्प्लेसमेंट है यानी हमारी कैसी है, अ, अ, एक दोहरी विस्थापन प्रक्रिया डबल डिस्प्लेसमेंट है, सिंगल डिस्प्लेसमेंट है यानी एकल विस्थापन प्रतिक्रिया है। तो अगर आप देखें यहाँ पे तो ये जो M G O H twice है, ये जब एच सी एल यानी जो हमारे पेट में एच सी एल है इसके साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है, तो एम जी और सी एल, ठीक है, ये सॉल्ट बनाता है यानी लवण बनाता है, इसके अलावा वाटर बनाता है। तो ये जो है दोहरी कैसी है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ये आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट है, अभी आपने आपको पता है पढ़ा आपने जान और जानेमन के बारे में। अब आपको पता है क्या हुआ, ये जो जान और जानेमन है इसने क्या किया, जानेमन ने खाना बनाया किसके लिए, सॉरी जान ने खाना बनाया जाने मन के लिए। अब जाने मन ने बदले में इसको फूल दिए थे, इस जान ने क्या किया, उस पर एक्सपेरिमेंट कर लिया। अब हुआ क्या कि जैसे ही जाने मन ने क्या किया, खाना खाया, उसको होगी एसिडिटी, ठीक है, एसिडिटी होगी तो उसको क्या हुआ, अब उसको एसिडिटी होगी तो आपको पता होना चाहिए कि अब जान जो है वो क्या करेगा, जाने मन जो है वो क्या करेगा। अब यहाँ पे देखिए जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, ठीक है, एसिडिटी से छुटकारा पाने के लिए जो जानेमन है यानी लड़का है, उसने वो क्या किया, खाना खा के उसको एसिडिटी हुई थी तो उसने मिल्क ऑफ मैग्नीशिया लिया, ठीक है। अब मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो है वो किसके साथ, जो हमारे पेट में आपको पता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, इसके साथ क्या किया, रिएक्ट किया। तो पूछा गया है जो ये प्रक्रिया है वो कैसी है, तो आपको पता है, आपको ऑप्शन है दिए थे, न्यूट्रलाइजेशन यानी उदासीनीकरण है, डबल डिस्प्लेसमेंट यानी दोहरा विस्थापन प्रक्रिया है, सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, या वो दोनों हैं एक और दो। तो आपने अभी पढ़ा कि क्या हुआ यहाँ पे, अगर आपने पीछे पढ़ा तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो होता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ये आ, हमारा क्या होता है, एक बेस होता है, ठीक है। तो ये किसके साथ, अम्ल के साथ, एसिड के साथ रिएक्ट करके इसने पानी और क्या बनाया, सॉल्ट यानी लवण बनाया। तो ये क्या है, एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी है, इसके अलावा ये एक दोहरी विस्थापन प्रक्रिया भी है। तो option number D both one and two सही रहेगा। नेक्स्ट, अब आपने उदासीनीकरण पढ़ा, आपको पता होना चाहिए उदासीनीकरण जो प्रक्रिया है वो चार टाइप से होती है, ठीक है। और इसमें क्या बनता है, सभी में आपको पता है सॉल्ट और वाटर बनता है, यानी लवण और क्या बनता है, पानी बनता है। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि लवण कितने प्रकार का बनता है। तो देखिए यहाँ पे हमारा उदासीनीय लवण बन रहा है, यहाँ पे अम्लीय लवण, यहाँ पे भी उदासीन लवण और यहाँ पे क्षारीय। तो जो हमारा लवण बना वो कितने प्रकार का बना, टोटल तीन प्रकार का आपसे पूछा जा सकता है। अब ये बनता कैसे है, जब हमारा स्ट्रॉन्ग एसिड यानी प्रबल अम्ल वो स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्ट करेगा प्रबल क्षार के साथ, तो क्या बनाएगा, ये उदासीन लवण और वाटर बनाएगा। एग्जाम्पल दिया है हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है N A O H sodium hydroxide के साथ रिएक्ट किया तो इसने एन ए सी एल बना दिया, ठीक है। वो कैसा है, उदासीन लवण है। अब स्ट्रॉन्ग एसिड यानी प्रबल अम्ल जब जो दुर्बल क्षार यानी वीक बेस है इसके साथ रिएक्ट करता है तो कैसा बनाता है, तो ये अम्लीय लवण बनाता है, एसिडिक सॉल्ट बनाता है। नेक्स्ट, जब दोनों ही हमारे दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार हैं यानी वीक एसिड और वीक बेस हैं, तो ये क्या बनाते हैं, तो ये फिर से जो उदासीन लवण यानी न्यूट्रल सॉल्ट है ये बनाते हैं, ठीक है। और लास्ट में जब कोई हमारा वीक एसिड यानी दुर्बल अम्ल किसी स्ट्रॉन्ग प्रबल क्षार के साथ रिएक्ट करता है तो ये बनाता है क्षारीय लवण यानी बेसिक अम्ल। यहाँ पे मैंने चारों रिएक्शन दी हैं, आपको यह पता होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे CTET में क्वेश्चन पूछा गया था, ऑप्शन दिए गए थे चार और पूछा गया था इनमें से कौन सा जो है वो हमारा उदासीन लवण है। तो ऑप्शन दिए गए थे एन ए सी एल था, एन एच फोर था, C H three C O O N A था, ठीक है, और एक और था। तो अगर आपने ये रिएक्शन अच्छे से करी होंगी आपको पता होगा कौन सा हमारा स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग बेस है, तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक और क्वेश्चन पूछा गया था, सीधा पूछा गया था N H four C L जो है वो हमारा कैसा लवण है, अम्लीय क्षारीय है या फिर जो हमारा उदासीन है वो है या कोई भी नहीं है। तो यहाँ पे N H four C L कैसा है, हमारा अम्लीय लवण है, अम्लीय लवण। नेक्स्ट, जब भी हमें क्या होता है एंट बाइट यानी चींटी वगैरह खाती है तो वो हमारी जो बॉडी है यानी शरीर में कौन सा अम्ल छोड़ती है, फॉर्मिक एसिड, जिसको हम मिथेनोइक अम्ल भी कहते हैं। और इसको हमें एकदम से तुरंत ठीक करना हो तो हम क्या लगाते हैं, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिसको हम बेकिंग सोडा भी बोलते हैं, N A H C O three. तो जब ये रिएक्ट करेगा एंट बाइट यानी फॉर्मिक एसिड के साथ तो ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाएगी। इसके अलावा जो ये कैल्शियम सॉरी कैलेमाइन सॉल्यूशन है इसका भी हम यूज़ करते हैं। अब कैलेमाइन सॉल्यूशन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए होता क्या है। तो हमारा जो कैलेमाइन सॉल्यूशन होता है इसको बोलते हैं Z N C O three, यानी जिंक कार्बोनेट का ये सॉल्यूशन होता है। और इसके साथ जब भी आ, क्या हो रहा है, ये एक बेस है आपको पता है, इसके साथ जब भी कोई एसिड, जैसे अभी चींटी काटी है तो इस पर लगाते हैं तो फॉर्मिक एसिड रिएक्ट करेगा तो ये न्यूट्रलाइज यानी उदासीनीकरण हो जाएगा और salt plus water plus heat बन जाएगी, ठीक है। अब आपसे यहाँ पे और एग्जाम्पल दिए हैं उदासीनीकरण के। बोला अगर हमारी जो सॉइल है यानी जो हमारी ज़मीन है वो कैसी है, बहुत ज़्यादा अम्लीय है, तो हम किस चीज़ का यूज़ करते हैं, क्विक लाइम, ठीक है, जिसको हम क्या बोला जा कहते हैं, बूझा चूना, ठीक है। क्विक लाइम जो है इसको बोलते हैं सी ए ओ, और जो स्लेक्ड लाइम है ये हमारा होता है C A O H twice, ठीक है। जब हमारी जो भूमि है, ठीक है, वो कैसी है, बहुत ज़्यादा अम्लीय है, तो हम इन दोनों का यूज़ करते हैं उसको ठीक करने के लिए। जब हमारी जो सॉइल है यानी मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा क्षारीय है तो हम क्या डालते हैं, ऑर्गेनिक पदार्थ यानी ऑर्गेनिक पदार्थ डालते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे जो हमारे एसिड है यानी अम्ल है, जब वो किसी धातु के साथ रिएक्ट करते हैं, ठीक है, ये हमारा क्या आ गया, धातु आ गया। धातु के साथ अम्ल जब रिएक्ट करता है तो हमें क्या देता है, तो हमें देता है नमक और हाइड्रोजन गैस। अब यहाँ पे CTET में क्वेश्चन भी पूछा गया है, जब ये दोनों चीज़ें रिएक्ट करती हैं तो क्या देता है, एक ये और दूसरा कि ये जो हाइड्रोजन गैस है, अब हमें पता कैसे चलेगा कि कौन सी जो गैस है वो निकल रही है। तो पूछा गया है कि हाइड्रोजन गैस का पता लगाने के लिए हम कौन सा टेस्ट यूज़ करते हैं, तो ये करते हैं हम पॉप साउंड टेस्ट, ठीक है।
पॉप साउंड टेस्ट इसका यूज़ करते हैं। पॉप ध्वनि परीक्षण का यूज़ किस चीज़ के लिए करते हैं? तो हाइड्रोजन गैस का पता लगाने के लिए। नेक्स्ट, जो मेटल कार्बोनेट होते हैं और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये क्या करते हैं? रिएक्ट करते हैं और क्या देते हैं हमें? सॉल्ट और वाटर। किसके साथ रिएक्ट करते हैं? जो मेटल हाइड्रो जो हमारे मेटल कार्बोनेट और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट हैं, ये हमारे रिएक्ट करते हैं एसिड यानी अम्ल के साथ, ठीक है। अम्ल के साथ रिएक्ट करके जो है क्या बनाते हैं ये? तो ये बनाते हैं salt plus H two O plus, ये देखिए यहाँ पे ये होते हैं मेटल कार्बोनेट, यानी इस पे हमने क्या लिया, एक धातु है एम और कार्बोनेट है, ठीक है। ये जब अम्ल के साथ यानी एसिड के साथ रिएक्ट कर रहे हैं तो हमें क्या दे रहे हैं? सॉल्ट यानी नमक दे रहे हैं, वाटर दे रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस दे रहे हैं। अब मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट भी है, ये देखिए ये धातु आ गई, हाइड्रोजन कार्बोनेट आ गया, ये भी अम्ल के साथ रिएक्ट करें तो क्या दे रहे हैं? सॉल्ट और वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड। अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसका पता कैसे चल रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो यहाँ पे निकल रही है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसका पता करने के लिए हम कौन सा टेस्ट करते हैं? तो ये लाइम वाटर टेस्ट करते हैं। ये आपको पता होना चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड का पता लगाने के लिए। यहाँ पे सेम एग्जांपल दिया है, ये देखिए मेटल कार्बोनेट है, यहाँ पे देखिए जब हमने किया मेटल कार्बोनेट के साथ यानी धातु कार्बोनेट, उसका एग्जाम्पल ये देखिए मेटल हमने क्या उनसे ले ली, सोडियम ले लिया और कार्बोनेट ले लिया, ठीक है। इसका जब एच सी एल के साथ इसने रिएक्ट किया तो हमें क्या दिया, तो एक हमें सॉल्ट यानी लवण दे दिया, वाटर दे दिया और कार्बन डाइऑक्साइड गैस दे दी। सेम यहाँ पे मेटल हमने ले ली धातु, ठीक है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, इसके साथ भी जैसे ही एच सी एल ने रिएक्ट किया तो क्या दिया, N A C L, H two O और सी ओ टू। तो ये जो सी ओ टू है इसका हमने पता कैसे लगाया, तो लाइम वाटर टेस्ट के साथ हमने पता लगाया। तो आपसे पूछा गया है CTET में लाइम वाटर जो है टेस्ट ये कौन सी गैस का पता लगाने के लिए किया जाता है, तो ये कार, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का पता लगाने के लिए किया जाता है। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसे पॉप साउंड टेस्ट जो है वो कि, इसका उपयोग जो है किस, कौन सी गैस का पता लगाने के लिए किया जाता है, hydrogen gas, chlorine gas, carbon dioxide, none of these. तो आपको पता है कि पॉप साउंड टेस्ट जो है वो कि पॉप ध्वनि जो परीक्षण है वो हाइड्रोजन गैस का पता लगाने के लिए किया जाता है। अब यहाँ पे ज़रूरी आपसे सीधा नहीं पूछा जाएगा, आपको क्या किया जाएगा, मान लीजिए दिया जाएगा एग्जाम्पल की कक्षा आठ में पढ़ने वाला बच्चा है, उसने क्या किया, उसने जो है उसने कोई धातु ली, ठीक है, और धातु में, ठीक है, उसमें उसने क्या किया, अम्ल जो है वो डाल दिया, यानी अम्ल में वो धातु डाल दी, तो क्या हुआ, एकदम से रिएक्शन हुई, आपको रिएक्शन दे दी जाएगी और पूछेंगे कि हाइड्रोजन गैस वहाँ पे निकली तो इसका पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो आपको पता है हाइड्रोजन टेस्ट, जो पॉप साउंड टेस्ट है। नेक्स्ट है लाइम वाटर जो है, लाइम वाटर टेस्ट जो है, जो चूना के पानी का परीक्षण है, वो किस चीज़ का पता लगाने के लिए किया जाता है? Hydrogen gas, chlorine gas, carbon dioxide gas, none of these. तो जो लाइम वाटर टेस्ट है वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस का पता लगाने के लिए किया जाता है। अब यहाँ पे हम करेंगे कुछ धात्विक ऑक्साइड होते हैं, ठीक है, धातु हमें ज़मीन से सीधे नहीं मिलते, उनके साथ ऑक्सीजन किसी न किसी रूप में जुड़ी होती है। तो धात्विक ऑक्साइड जो है वो आप यहाँ पे सीधा क्वेश्चन पूछा गया था कि धात्विक ऑक्साइड हैं वो कैसे होते हैं, तो वो प्र, प्रकृति में कैसे होते हैं, बेसिक यानी क्षारीय होते हैं, ठीक है। जो हमारे धात्विक ऑक्साइड हैं इनको जब भी हम किस अम्ल के साथ जो है वो क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे, तो ये क्या बनाएंगे, सॉल्ट और वाटर यानी लवण और पानी बनाएंगे। ये आपको पता होना चाहिए। सीधा आपको यहाँ पे रिएक्शन दे दी जा दे दी जा सकती है कि आपको क्या किया, एक धातु दे दी, ठीक है, जेड एन और ऑक्साइड ये लगा दिया और ये किसी अम्ल के साथ रिएक्ट करी है तो आपको ये क्या देगी, तो आपको ये पता होना चाहिए। इसके अलावा जो नॉन मेटल यानी अधात्विक ऑक्साइड होते हैं वो कैसे होते हैं, तो वो हमारे एसिडिक यानी अम्लीय प्रकृति के होते हैं। यहाँ पे अब ये अम्लीय होते हैं, ठीक है, आपको चल गया पता, तो ये क्या होगा, अम्लीय है, तो अम्लीय जो है क्षार के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या देंगे हमें, नमक और पानी। यहाँ पे हमारी उदासीनीकरण ही चला है, ठीक है। नेक्स्ट, ह्यूमन बॉडी जो है, मानव की जो शरीर है वो काम कब करता है, जब उसका जो अच्छे से काम तभी करेगा जो हमारी बॉडी का तापमान, जो पीएच होगा वो कितना होगा, सात से सात पॉइंट आठ होगा। अब बात हो रही है पीएच की, तो आपको पता होगा पीएच का कि यहाँ से ये जो होता है सात, ये होता है न्यूट्रल यानी उदासीन होता है। यहाँ से लेके ज़ीरो या एक आप रख लीजिए, यहाँ पे फोर्टीन, ठीक है। यहाँ पे जितने भी आएंगे जिनका पीएच एक होगा, पीएच मान दो होगा, तीन होगा, चार होगा, पाँच होगा, ऐसे ही छः तक, ये सारे हमारे अम्ल होंगे। और यहाँ पे सात से आगे आठ, नौ, दस, चौदह तक ये हमारे क्षार होंगे। अब यहाँ से आपको ये पता होना चाहिए जिनका पीएच जितना कम होगा, ठीक है, जैसे एक दो है, हम बात कर रहे हैं अम्ल की, तो ये जो है ये क्या होंगे, ये स्ट्रॉन्ग एसिड होंगे। यानी स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होते हैं हमारे?
तो ये क्या होंगे हमारे प्रबल अम्ल होंगे, ठीक है। और जैसे ही एक से धीरे धीरे कम होते जाएगा चार पाँच पे, तो वो हमारे कैसे हो जाएंगे, दुर्बल अम्ल हो जाएंगे, यानी वीक एसिड हो जाएंगे। और यहाँ पे बात करी जाए तो यहाँ पे आठ नौ वाले जो होंगे हमारे वो दुर्बल जो है क्षार होंगे, और जैसे ही आगे आगे चलता जाएगा तेरह चौदह पे तो वो हमारे क्या बन जाएंगे, वो हमारे प्रबल क्षार यानी स्ट्रॉन्ग बेस बन जाएंगे, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, यहाँ पे जो चींटी जो है, आपको यहाँ पे हमने पढ़ लिया एंट स्टिंग जो होता है, चींटी का डंक, उसको ठीक करा जा सकता है डॉग प्लांट होता है उसके द्वारा, ठीक है। जो हमारा वर्षा का जल होता है उसका पीएच मान कितना होता है, तो वो पाँच पॉइंट छः से कम होता है, पाँच पॉइंट छः से कम होता है, ये आपको पता होना चाहिए। जो हमारा टूथ डीके है, आपको पता है दांत टूटने लगते हैं, वो किस वजह से टूटने लगते हैं कि हमारा मुंह जो है बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है, अम्लीय हो जाता है, ठीक है, इस वजह से जो है दांत टूटने लगते हैं। तो टूथ डीके कब होता है, दांत कब टूटते हैं, जब जो हमारा पीएच है, पीएच का मान वो कितना हो जाता है, जो हमारा कितना हो जाता है, छः पाँच पॉइंट पाँच से जो है कम हो जाता है। यहाँ पे बात कर रहे हैं रेन वाटर, ठीक है, यहाँ पे ये जो पाँच पॉइंट छः बताया गया है ये किस चीज़ के लिए बताया गया है, जब अम्लीय वर्षा होती है। कौन सी वर्षा होती है, अम्लीय वर्षा होती है, तो उसका पीएच मान जो है पाँच पॉइंट छः से कम होता है, नॉर्मल जो है वो सात के नज़दीक रहता है, ठीक है। अब ये जो है आपको टूथ डिके तो पता चल गया, आपको पता होगा ये जो टूथ एनामल है यानी दांत की जो नीचे वाली जड़ें होती हैं वो आपको पता है मसूड़े जिसे कहते हैं, नीचे जो होता है नीचे वाली जड़ें वो किस चीज़ से बनी होती हैं, वो कैल्शियम फॉस्फेट से बनी होती हैं। तो क्या होता है जब पीएच ज़्यादा हो जाता है तो ये जो है जड़ें जो हैं स्ट्रॉन्ग नहीं रहती, जिस वजह से हमारे दांत टूटने लगते हैं। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following is a synthetic indicator, इनमें से कौन सा जो है सिंथेटिक यानी मानव निर्मित संकेतक है। ऑप्शन दिए गए थे फिनोफ्थेलिन, मिथाइल ऑरेंज, टर्मरिक यानी हल्दी, बोथ वन एंड टू। तो सिंथेटिक मानव निर्मित हमने पढ़े थे, फिनोफ्थेलिन भी होता है और मिथाइल ऑरेंज भी होता है, तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा रहेगा, बोथ वन एंड टू रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा which of the following is correct about neutralisation, उदासीनीकरण के बारे में कौन सा सही है। ये आपको क्या देता है, सॉल्ट देता है, ठीक है, इसके अलावा पानी भी देता है, ये ठीक है। ये आपको डबल डिस्प्लेसमेंट, ये रिएक्शन कैसी होती है, डबल डिस्प्लेसमेंट यानी दोहरी विस्थापन प्रक्रिया होती है, ये हमने पढ़ लिया है। ये हीट भी देता है, ऊष्मा भी देता है, तो ये सारे ही सही हैं, ऑल ऑफ दीज रहेगा। नेक्स्ट है चाइना रोज जो है, आपने पढ़ा कि जैसे ही इसको हम एसिडिक सोल्यूशन यानी अम्लीय घोल में जो डालें, ठीक है, तो ये अम्लीय घोल को कौन से कलर में बदलता है और क्षारीय घोल को कौन से कलर में बदलता है।
तो हमने पढ़ा था कि एसिडिक सॉल्यूशन यानी अम्लीय जो हमारा सॉल्यूशन है, इसमें क्या हो जाता है, इसका रंग गहरा गुलाबी हो जाता है और क्षारीय में इसका रंग जो है वो हरा हो जाता है। तो आपको पता है अम्ल में क्या हो जाता है, डार्क पिंक यानी गहरा गुलाबी हो जाता है और क्षार में कैसा हो जाता है, तो ग्रीन हो जाता है, हरा हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर पहला सही रहेगा। नेक्स्ट है which of the following is acid is also called a vitamin. ऐसा कौन सा जो एसिड अम्ल है जिसको हम विटामिन के नाम से भी जानते हैं? फॉर्मिक, एस्कॉर्बिक, मैलिक, सिट्रिक। तो आपको पता है जो हमारी विटामिन सी है उसका जो केमिकल नाम है वो हमारा एस्कॉर्बिक एसिड है, तो ऑप्शन नंबर बी सही रहेगा। नेक्स्ट है which of the following is a neutral acid base, sorry natural acid base indicator. कौन सा प्राकृतिक अम्ल क्षार सूचक है? टर्मरिक, हल्दी और कैबेज, गोभी, बंद गोभी, जो फिनोफ्थेलिन और मिथाइल ऑरेंज, हल्दी और जो लेमन जूस होता है नींबू का रस, हल्दी और फिनोफ्थेलिन। तो पूछा गया है नेचुरल कौन सा है। अब नेचुरल आपको पता है, हमने पढ़ा है हल्दी भी हमारी क्या होती है, नेचुरल यानी प्राकृतिक होती है, और गोभी भी, ये भी नेचुरल यानी प्राकृतिक होती है। तो ऑप्शन नंबर ए सही रहेगा। नेक्स्ट, अब आपको पता है कि जो हमारा पेपर होता है इसमें जो है बीस क्वेश्चन जो है आपसे कंटेंट जो आपका पूछा जाता है तो साइंस के पूछे जाते हैं और दस क्वेश्चन पेडागॉजी के पूछे जाते हैं। और अब हम चार से पाँच क्वेश्चन रोज़ पेडागॉजी के भी डिस्कस करेंगे। पहला है out of the following in which a lesson is general rule to rule explain first after the example illustrated. यानी आप लेसन पढ़ा रहे हैं तो उसमें पूछा गया है सबसे पहले जो है रूल बताया जाता है, ठीक है, जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला बताया जाता है, उसके बाद उसके क्वेश्चन करवाए जाते हैं। तो ये कौन सा जो है किस तरह का एग्जाम्पल है, ये हमारा डिडक्टिव रीजनिंग है यानी निगमनात्मक है, इंडक्टिव यानी अगमनात्मक है, कॉग्निटिव है यानी संज्ञानात्मक है, स्किल पार्ट है, स्किल लेसन यानी कौशल पार्ट है। तो आपको पता है कि जो डिडक्टिव रीजनिंग होती है इसमें हम क्या करते हैं, पहले बच्चों को रूल बताते हैं, उसके बाद उनको एग्जाम्पल बताते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए सही रहेगा। और इंडक्टिव में पहले हम बच्चों को क्या करते हैं, एग्जाम्पल देते हैं, उसके बाद उनको जो है रूल समझाते हैं। नेक्स्ट है which of the following is most appropriate about curriculum planning in science, यानी विज्ञान के पाठ्यक्रम योजना के बारे में निम्न में से कौन सा सबसे उपयुक्त है। तो आपने बीएड करी है तो आपको पता होगा, जैसे आप साइंस में कोई भी लेसन पढ़ाते हैं तो आपका उद्देश्य क्या होता है। ऑप्शन है ये जो है बच प्रत्येक सत्र में अध्ययन किए गए वैज्ञानिक विषयों में मैपिंग करने के लिए किया जाता है, यानी साइंटिफिक टॉपिक जो होता है उसका मैपिंग करने के लिए किया जाता है। या सेकंड है ये जो डिटेल बताता है, ये जितना भी आपका लेसन प्लान हुआ उसके बारे में, तीसरा है it is done to plan specific learning objects, कुछ जो हमारे स्पेसिफिक जो पाठ्यक्रम के उद्देश्य होते हैं उनके लिए योजना बनाने के लिए तैयार किया जाता है, या वैज्ञानिक अध्ययन को अन्य विषयों के क्षेत्र में जोड़ने के लिए ये किया जाता है। तो आपने जब लेसन प्लान बनाए होंगे तो आपको पता है इसमें हम क्या करते हैं, कुछ विशिष्ट हमारे शिक्षण उद्देश्यों की पूर्ति के लिए जो है हम करते हैं कि विद्यार्थी जो है जो जब ये लेसन या पाठ्य पाठ जो पढ़ेंगे तो क्या होगा, उनको इस इस चीज़ की जो है प्राप्ति होगी, ये उद्देश्य उनके बनेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी सही रहेगा। नेक्स्ट है a teacher wants to organise, एक जो अध्यापक है वो क्या करना चाहती है, एक डिबेट यानी डिबेट बहस आयोजित करना चाहती है किस चीज़ के लिए, जो पानी वेस्ट होता है, ठीक है, उसके लिए। तो आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा जो एक है वो उनकी जो असेसमेंट होती है, ठीक है, मूल्यांकन करने का, इनमें से कौन सा उद्देश्य नहीं रहेगा। सबसे पहले जब आ, क्या होगा, अध्यापक जो है उनसे उनको बहस करने के लिए बिठाएगी तो क्या होगा, बच्चों को अलग-अलग कारण पता चलेंगे कि पानी क्यों वेस्ट हो रहा है, तो ये सही है। इसके अलावा बच्चे जो है बताएंगे अपने जो उनके दिमाग में जो आइडियाज़ हैं, ठीक है, उनको तार्किक रूप से सामने रखेंगे, बिल्कुल सही है। इसके अलावा वो क्या करेंगे, अपने रोज़मर्रा के जो एग्जाम्पल बताएंगे, उदाहरण बताएंगे जिनसे पानी वेस्ट हो रहा है, ये भी सही है। तो आपसे पूछा है कौन सा नहीं है, तो चौथा है वो क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, उनकी बातों को सुनेंगे, उनको अस्वीकार करेंगे और उनके साथ प्रतिस्पर्धा करेंगे, तो ये गलत है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ सही रहेगा। लास्ट आज का हमारा क्वेश्चन है, which of the following is most appropriate objective of organise visit to various place of scientific interest. यानी कोई अध्यापक है वो बच्चों को अलग-अलग जो वैज्ञानिक संस्थान है वहाँ पे लेकर क्यों जाते हैं, क्यों जाते हैं। ऑप्शन है, बोला है ये जो है हेल्प करता है बच्चों को जो वो किताबों में सीख रहे हैं उसको कनेक्ट करता है रियल वर्ल्ड के साथ, यानी वास्तविक दुनिया के साथ जोड़ने में मदद करता है। इसके अलावा बोला है ये समय बिताने का आनंददायक तरीका है, तो ये तो बिल्कुल गलत है। तीसरा है these provide opportunity to carry out grouping assessment, ये मूल्यांकन करने के अवसर प्रदान करता है, तो यहाँ पे मूल्यांकन नहीं हमें पूछा है कि उसका उद्देश्य क्या है, तो ये भी गलत होगा। लास्ट है they provide effective strategy to manage large class sizes, यानी बहुत बड़ी क्लासेस हैं तो उनको हम क्या कर सकते हैं, आसानी से जो मैनेज है उनको कर सकते हैं और ये रणनीति हमें प्रदान करता है उस चीज़ की, तो ये भी गलत है। जो हमारा बच्चों को हम अलग-अलग जगह पे लेके जाते हैं, वैज्ञानिक जो हमारे अलग-अलग इंटरेस्ट वाली जगह है वहाँ पे लेके जाते हैं, क्यों जाते हैं कि जो वो बच्चे पुस्तकों में सीख रहे हैं वो उनको असली लाइफ में देख सकें, ठीक है, रियल वर्ल्ड के साथ एक्सपीरियंस कर सकें, तो ऑप्शन नंबर ए सही रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर करें। Thank you.